सब्सक्राइब कीजिए UCHIT UPAY चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यदि आप तंत्र मंत्र द्वारा अपना जीवन सुखी बनाना चाहते हो या आप इन चीज़ों में रुचि रखते हो तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए।
जय श्री कृष्णा मित्रों, आज मैं आपको बताता हूँ नमक द्वारा वशीकरण के बारे में। आप नमक से स्त्री का वशीकरण कर सकते हो, जो भी प्रेमिका है आपकी उनका वशीकरण कर सकते हो, पति अपनी पत्नी के लिए ये वशीकरण कर सकता है। वशीकरण करने से पहले मैं आपके लिए एक बहुत ही शानदार खुशखबरी बताना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे मित्र हैं और जो भी हमसे ये तंत्र मंत्र विद्या सीखना चाहते हैं, उन सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि जल्दी ही आपको हमारी नई वीडियो में हमारा एड्रेस दे दिया जाएगा कि जिसके द्वारा आप हमारे पास भी आ सकते हो। और कोई भी यदि आपको समस्या है भूत प्रेत की या फिर किया कराया, वो आप उतरवा सकते हो। और कल मैंने एक वीडियो डाली थी वशीकरण कैसे करें, कब करें और कौन सा करें, तो उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो कि वशीकरण की सही जानकारी दे रहे हैं उनके लिए भी वीडियो नहीं थी वो। तो अगर आपको मेरी तरफ से कोई गलती लगती है तो मैं उन सभी से माफ़ी चाहता हूँ जो अच्छा अच्छा वशीकरण उपाय बता रहे हैं और जो अच्छी ज्ञान दे रहे हैं वशीकरण के बारे में। आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आपको इस वशीकरण के बारे में बता देते हैं। ये वशीकरण करने से पहले आप समझ लीजिए कि कभी भी किसी भी पराई स्त्री के ऊपर ये वशीकरण प्रयोग कभी मत करना। और आपको बताना चाहूँगा, अगर आप अपने फ़ायदे के लिए ये वशीकरण करते हो जिससे दूसरे वाले का नुकसान हो तो ये असर नहीं करेगा उपाय। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से ये वशीकरण किया जाता है। तो सबसे पहले आपको जो दिन शुभ है इसका वो ग्रहण का दिन है। ग्रहण के दिन आपको सुबह सुबह पवित्र होके थोड़ा सा नमक लेना है और उसके ऊपर मंत्र जाप करना है। मंत्र इस प्रकार है: ओम भगवती भग भाग दयानी नाम मम वशे कुरु कुरु स्वाहा। थोड़ा सा नमक लेना है आपको मुट्ठी में। इस मंत्र का जाप आपको दस हज़ार बार करना है और ध्यान रखिए कि आप दस हज़ार मंत्र पूरे होते ही वो आपका जो नमक है उसका कलर है जो वो थोड़ा सा रेड कलर का हो जाएगा। ये मंत्र की पहचान है कि आपका जो नमक है वो सिद्ध हो गया है। और आप जिसका भी वशीकरण करना चाहते हो उसको थोड़ी सी मात्रा में किसी भी चीज़, खाने पीने की चीज़ में मिला के दे दीजिए। और जैसे ही कोई इंसान उस नमक का सेवन कर लेगा वो आपके प्यार में ऐसा पागल हो जाएगा, इसकी तुलना आप कर भी नहीं सकते कि वो आपके पीछे पीछे कैसा भाग आएगा। और ध्यान रखिए कि मैंने आपको ये विधि इसलिए इतनी जल्दी बताई है, इस विधि को करने से पहले एक महीना तक, एक महीने पहले से आप ध्यान रखिए कि पवित्रता का बिल्कुल ध्यान देना है अच्छी तरह। आपको कोई मांस मदिरा सेवन या फिर तंबाकू बीड़ी का सेवन नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हो तो आप वशीकरण नहीं कर पाओगे, अगर आप करते भी हो तो असर नहीं करेगा। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना इस बात का। और ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। अगर इस वीडियो में अगर आपको कोई समस्या आती है या आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप पूछ सकते हो हमसे। और अगली वीडियो आपको किस विषय में चाहिए आप कमेंट कर दीजिए और जल्दी आपके लिए वीडियो बना दी जाएगी। अभी के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा।